कालू कौवे, मौसम कल से ज्यादा ठंडा हो गया है, हो सकता है कल बर्फबारी हो, इसलिए हम सब पक्षी मिलकर पहाड़ों से गरम-गरम रुई लाएंगे और अपने लिए गरम बिस्तर बनाएंगे।
हाँ तो मुझे क्यों अपना फालतू का भाषण दे रही हो? जहाँ जाना है जाएं।
मैं तो सिर्फ आपको बताने आई थी, लेकिन तुम तो हमेशा अकेले अकेले ही रहते हो, कभी किसी से दोस्ती नहीं करते। मैं जा रही हूँ यहाँ से।
मैं तुम सबसे कहीं ज्यादा बुद्धिमान हूँ और ताकतवर भी। मुझे तुम जैसे छोटे पक्षियों से सलाह लेने की जरूरत। अब जाओ यहाँ से और अपना काम करो।
कालू, सबको पता है इस बार जंगल में सर्दी का कहर बीतेगा, बर्फ गिरेगी, चारों तरफ सफेद धुंध रहेगी। ऐसे में आग और दाना हर घर में रहना बहुत जरूरी है, कोई मदद भी नहीं करेगा।
एक बार कहो या सौ बार, मैं तुम्हारे साथ नहीं जाऊंगा।
चिड़िया कालू कौवे को खूब समझाती है, मगर कालू कौवा कहाँ मानने वाला था। वो चिड़िया को वहाँ से भगा देता है। चिड़िया उदास होकर वहाँ से चली जाती है।
हाँ, आई बड़ी छोटी चिड़िया मुझे सलाह देने। वो जानती नहीं है मैं कितना ताकतवर हूँ और मेरे पंख, मेरे पंख तो मोटे और बड़े बड़े हैं। ऐसी ठंड मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती।
दोस्तों, पहले हम पहाड़ों से कपास लाएंगे और फिर सूखे जंगल से लकड़ी, तभी हम सर्दियों का सामना कर पाएंगे।
ठीक है चिड़िया, हम ऐसा ही करेंगे। मगर वो कालू कौवा कहाँ है? क्या वो हमारे साथ नहीं आ रहा?
मिट्ठू, मैंने कालू कौवे को बता दिया है, अब उसकी मर्जी, वो जाए या नहीं, हमें क्या लेना।
दोस्तों, मैं अभी कालू कौवे को बुला कर लाता हूँ। वो तो पागल है, आखिर सर्दी तो सभी को लगती है, वो भी अपने लिए कुछ ना कुछ ले ही आएगा। मैं जाता हूँ।
मिट्ठू तोते, कालू कौवे के पास जाना मतलब अपनी हंसी उड़वा के आना। मैंने खूब समझाया, मगर कालू कौवे को हम छोटे पक्षियों की बात समझ नहीं आती, वो जाना ही नहीं चाहता।
मिट्ठू, चिड़िया सही कहती है, कालू कौवे को अपने आप पर बहुत घमंड है, वो किसी की नहीं सुनता। हम चलते हैं।
ऐसे वो सभी दोस्त सर्दी की तैयारियों के लिए पहाड़ों पर चले जाते हैं। वो शाम होने तक खूब मेहनत करते हैं। वो घोंसले गर्म रखने के लिए कपास का बिस्तर बनाते हैं और ढेर सारा दाना भी लाते हैं। कबूतर भैया, ये बिस्तर हमें जरा भी ठंड नहीं लगने देगा, ये बहुत गर्म होता है।
हाँ चिड़िया, और मुझे तो दाना भी गर्म मिला है, देखो मुझे बाजरा मिला है, ये तो मुझे बिल्कुल भी सर्दी नहीं लगने देगा, सर्दी सर्दी गर्म रखेगा।
मैं तो सोच सोच के हैरान हूँ, बिना बिस्तर के कोई बर्फबारी में कैसे जिंदा रहेगा? कहीं कालू कौवा मर ना जाए।
मिट्ठू तोते, वो कोई छोटा बच्चा नहीं है, उसे सब आता है और हम सबसे तो कहीं ज्यादा चालाक है। वो अपना जुगाड़ कहीं ना कहीं कर लेगा, तभी तो हमारे साथ नहीं आया।
कालू कौवा तो मजे से अपने घोंसले में सो रहा था।
आखिर ऐसे ही रात हो जाती है। मौसम ठंडा होना शुरू हो जाता है।
ये ठंडी हवा कितना सुकून दे रही है मुझे। मैं मजे से सर्दी बिता सकता हूँ बिना किसी मेहनत के।
ऐसे कालू कौवा पहले तो ठंडी ठंडी हवा का मजा लेता है, फिर बाद में ठंड बढ़ने लगती है। ठंडी ठंडी हवाएं भी चलने लगती हैं। धीरे धीरे बर्फबारी होने लगती है। दूसरे सब पक्षी तो अपने कपास के बिस्तरों में मजे से बैठे थे, मगर कालू कौवे को ठंड सताने लगी थी।
कबूतर जी, अगर चिड़िया की सलाह से आप ये कपास का गर्म बिस्तर नहीं बनाते तो ठंड से कांपते कांपते हम तो मर ही जाते।
हाँ लूसी जी, ये तो आपने एकदम सही बोला। बाहर देखो कितनी ज्यादा ठंड है, ऐसे में बिना कंबल के पक्षी तो मर ही जाएंगे।
ऐसे ठंडे मौसम में कालू कौवा तो अभी भी अपनी जगह पर बैठा था, उसे अब सर्दी भी लगने लगी थी।
आज रात कड़ी ठंड है, मैं किसी के घर में रात बिता लेता हूँ, मगर कहाँ? अगर छोटे पक्षियों के पास गया तो वो मेरी हंसी उड़ाएंगे। मैं अपने दोस्त के घर चला जाता हूँ, वो थोड़ी दूर ही रहता है, इसी बहाने दाना भी फ्री का खा लूंगा।
फिर कालू कौवा उड़ता हुआ अपने दोस्त भूरे कौवे के घर जाता है, उसका दरवाजा खटखटाता है।
भूरे दोस्त, मैं कालू कौवा, तेरा दोस्त, जल्दी दरवाजा खोल। पति, इतनी रात को कौन आया है? मेरी तो नींद बिगाड़ दी, जरा देखें।
सुंदरी जी तुम सो जाओ, मैं देख कर आता हूँ कौन है।
फिर भूरा कौवा जाके दरवाजा खोलता है।
बड़ी देर कर दी दरवाजा खोलने में, मैं ठंड से यहाँ मरा जा रहा हूँ।
आहिस्ता आहिस्ता बोल कालू, अंदर मेरी पत्नी सो रही है, वो जाग जाएगी।
क्या कहा तूने? शादी कर ली और मुझे बुलाया भी नहीं।
ओए कालू, मेरी लव मैरिज हुई है, मैं तुझे कैसे बुलाता? मैंने किसी को नहीं बुलाया, भागकर शादी की है, भागकर।
अच्छा अच्छा ठीक है, अब मुझे घर में ले चल, बाहर बहुत ठंड है, मैं रात बिताने के लिए यहाँ आया हूँ।
कालू कुछ तो शर्म कर, मेरी शादी हो चुकी है, पहले जैसी बात नहीं है, अब नई नई बहू आई है, ऐसे तुझे घर में नहीं रख सकता।
ऐसे बोलकर भूरा कौवा घर का दरवाजा बंद कर लेता है। कालू कौवा तो देखता रह जाता है।
शादी क्या होगी, बड़े नखरे करने लगा है ये तो। मैं भी अच्छा सबक सिखाऊंगा, कभी तो आएगा मेरे पास।
फिर कालू कौवा यहाँ वहाँ देखता है और अपने उसी घोंसले में आ जाता है। वो अपने पंखों से खुद को ढकना चाहता था, मगर कड़ी सर्दी में उसके पंख कांप रहे थे और वो उल्टा ही गिर जाता है।
अरे रे, ये क्या, मैं अपने पंख को फैला क्यों नहीं पा रहा? ये मुझे क्या हो रहा है? लगता है अब मैं मर जाऊंगा, मर जाऊंगा। अच्छा होता जो चिड़िया की बात मान लेता।
कालू कौवा ऐसे रोता हुआ सर्दी की रात बिताता है। धीरे धीरे उसके ऊपर बर्फ जम जाती है। वो सुबह होने तक पूरा बर्फ में जम जाता है। तभी चिड़िया की नजर कौवे के घोंसले पर जाती है। वो उसके पास आ जाती है। अरे ये तो कालू कौवे के पैर हैं, मुझे इसे बर्फ से बाहर निकालना होगा। फिर चिड़िया अपनी चोंच से बर्फ को दूर फेंकती है और कालू कौवे को बाहर निकालती है। कालू कौवे आंखें खोलो, आंखें खोलो कालू कौवे, तुम बोलते क्यों नहीं हो? चिड़िया ऐसे कालू कौवे से बोल रही थी, मगर कालू कौवा तो चुप था। वहाँ पर और भी पक्षी जमा हो जाते हैं।
चिड़िया, कालू कौवा मर गया, वो रात को तेज ठंड में मर गया।
अब कालू कौवा कभी आंखें नहीं खोलेगा और वैसे भी इस कड़ी सर्दी में कोई जिंदा नहीं रह पाता। जो घरों के अंदर रहते हैं वो ही बच पाते हैं।
इस तरह से कालू कौवा अपने अहंकार के कारण मर जाता है। अगर वो चिड़िया के घर मदद मांगने जाता शायद वो बच सकता था, लेकिन उसका घमंड उसे ले डूबता है, वो मर जाता है। तो प्यारे दोस्तों, कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए, सबके साथ मिलजुल कर रहना चाहिए। प्लीज प्यारे दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका धन्यवाद। सर्दियों का मौसम आने वाला था। जंगल के छोटे बड़े सभी पक्षी अपने गर्म घोंसले बनाने में लगे हुए थे।
कालू, मैं हर बार की सर्दियों में मरना नहीं चाहती और इस बार तो बर्फ गिरेगी, मुझे पहाड़ी वाले पक्षियों ने बताया है, इसलिए हम पहले ही अपना गर्म घोंसला बना लेंगे। ठीक है पत्नी जी, मैं आज ही घोंसला बनाने का सामान लाता हूँ, तब तक तुम एक मजबूत और घने पत्ते वाला पेड़ देखें, हम उसी पे अपना घोंसला बनाएंगे।
ऐसे बातें कर कौवे भी अपना गरम घोंसला बनाने की तैयारियों में लग जाते हैं। अरे सब पक्षी सर्दियों की तैयारियों में लगे हुए हैं, एक मैं ही हूँ जो आराम से इस घोंसले में बैठी हुई हूँ। अगर मैं अंडा देने वाली न होती तो सबसे पहले अपना गरम घोंसला बनाती। अब मैं क्या करूँ? वो चिड़िया ऐसे सोचती है, फिर अपने आप से बोलती है, नहीं नहीं, मैं ऐसे नहीं बैठ सकती। मेरे अंडे से निकलने वाले बच्चे को इस घोंसले में ठंड लगेगी। वो नन्हा सा बच्चा ये ठंड बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। मुझे हिम्मत करके गरम घोंसला बनाना ही होगा। ऐसे फैसला कर वो चिड़िया गरम घोंसला बनाने के लिए निकल जाती है। धीरे धीरे शाम भी हो जाती है। कालू कौवा तो एक ही बार में सूखी घास का ढेर ले आता है।
वाह वाह मेरे सुंदर पति, एक ही बार में सूखे तिनकों का ढेर ले आए तुम तो, इसमें हमारा घोंसला पूरा बन जाएगा।
गोरी कालू ऐसे बातें कर रहे थे, तभी वहाँ से छोटी चिड़िया भी जा रही थी। उसके पास तो बस थोड़े से ही तिनके थे, जिन्हें देखकर कालू कौवा हंसते हुए बोलता है,
मैं एक कालू कौवा हूँ, कोई छोटी कमजोर चिड़िया नहीं जो बस गिने चुने तिनके लाता, पूरा गट्ठर लाया हूँ बांध के।
वाह कालू भैया, आपके काम की तारीफ करनी पड़ेगी, जो दूर पहाड़ों से इतना वजन लेके आए। फिर चिड़िया वहाँ से अपने घोंसले में आ जाती है। वो तो बहुत थक चुकी थी। अरे बाप रे, पहाड़ों से आना जाना कितना मुश्किल है, मेरे तो पंख ही दुखने लगे, लेकिन मुझे अब हर दिन जाना होगा। फिर थकी हारी चिड़िया सो जाती है। अगली सुबह वो जल्दी तिनके लेने चली जाती है। जितना उससे हो पाता वो उतना वजन उठाती। इधर कौवों ने तो अपना पूरा घोंसला बस दो ही दिनों में बना लिया था। इस बात का उन्हें बहुत घमंड था।
देखा गोरी जी, हमने बस दो दिन में ही अपना गरम घोंसला बना लिया और वो छोटी चिड़िया अभी तक पूरे तिनके भी जमा नहीं कर पाई। पति जी, जब बर्फबारी भी शुरू हो जाएगी तब भी नहीं बन पाएगा इस Chidiya ka ghar.
ऐसे वो दोनों कौवे चिड़िया के ऊपर हंस रहे थे। धीरे धीरे समय बीतता गया। ठंडी ठंडी हवाएं शुरू हो गई थी। चिड़िया ने पूरी लगन के साथ आधा घर तो बना लिया था। मेरा आधा घोंसला तो बन चुका, लेकिन अब ठंड भी पड़ने लगी है। जल्दी से अपना घोंसला पूरा कैसे करूं? इतने दिनों में तो बस ये ही बना पाई हूँ। चिड़िया ऐसे परेशान हो रही थी। तभी वहाँ से कालू गोरी गुजरते हैं।
अरे रे, इस छोटी चिड़िया का घोंसला तो अभी भी नहीं बना, ठंड भी पड़नी शुरू हो गई। छोटी चिड़िया, चिड़िया थोड़ी मेहनत करना भी जानती हो या यूं ही दिन बिता रही हो? अगर ऐसे ही काम किया तो अगली सर्दियों में जाके बनेगा पूरा घर।
आपने सही कहा, ऐसे मेरा घर पूरा नहीं बनेगा, लेकिन मैं क्या करूं? मैं अंडा देने वाली हूँ, इसलिए जल्दी जल्दी उड़ा नहीं जाता। आप दोनों की बड़ी कृपा होगी अगर मेरी थोड़ी मदद कर दें तो।
ना ना चिड़िया, हमें बहुत काम है, अभी भोजन जमा करना है, कपास ढूंढ के लानी है, अब ऐसे में तुम्हारी मदद कैसे कर सकेंगे?
बस एक दिन के लिए आपके साथ होने से मेरा अधूरा घोंसला पूरा बन जाएगा। कृपया कर मेरे साथ बस एक दिन घास लेवा के लाओ।
एक बार कहा ना, हमें अपने काम भी करने हैं, तो पीछे क्यों पड़ रही हो? चले गौरी।
ऐसे बोलकर कालू गोरी वहाँ से चले जाते हैं। बेचारी चिड़िया भी अपने कामों को करने लगी थी। अब तो ठंड भी पूरी तरह से पड़ने लगी थी। अब चिड़िया ने दो अंडे भी दे दिए थे। हे भगवान, अब तो मुझे अपने अंडों पे बैठना होगा। मैं अपना घोंसला कैसे पूरा कर पाऊंगी? जब मेरे अंडों से बच्चे बाहर निकलेंगे तो उन्हें ठंड से कैसे बचाऊंगी? यहाँ तक कि उन्हें खिलाने के लिए भोजन भी नहीं है मेरे पास। चिड़िया ऐसे बहुत दुखी थी, मगर कालू गोरी तो अपने घर की खिड़की से सब देख रहे थे।
वो चिड़िया की हालत पर हंसने लगते हैं।
कालू, वो छोटी चिड़िया कैसे कांपती हुई अपने अंडों पे बैठी है। बेचारी अब तो कुछ भी नहीं कर सकती। इसका मेहनत से बनाया हुआ अधूरा घर भी बेकार है। हाँ गोरी, इससे अच्छा तो चिड़िया भोजन ही जमा कर लेती, कम से कम भूखी तो ना मरती। लेकिन अब ठंड और भूख दोनों से मरेगी।
कालू गौरी चिड़िया की मदद करने की बजाय उसे देखकर हंस रहे थे। एक रात चील माँ जंगल से उड़ रही थी, तभी उसकी नजर चिड़िया के अंडों पर जाती है। वो तो चिड़िया मम्मा के पास चली आती है।
सब पक्षी अपने गरम गरम घोंसलों में छिपे हुए हैं, पर क्यों ये अकेली चिड़िया ही अपने अंडों के साथ बाहर क्यों बैठी है?
फिर चील चिड़िया के पास आती है। चिड़िया तो बहुत डर जाती है। चिड़िया तो समझ गई थी अब तो चील उसके अंडे खाने वाली है। ना ना चील दी, भगवान के लिए मेरे अंडे ना खाना।
ना ना छोटी चिड़िया, मुझसे मत डरो, मैं इस समय तुम्हारे अंडे खाने नहीं आई हूँ। क्या तुम्हें मालूम नहीं, इतनी ज्यादा ठंड में अंडों के अंदर जो बच्चे हैं वो मर जाएंगे। अंडों को गर्म रखना होता है और तुम तो खुले में बैठी हो।
मैं क्या करूं चील जी, मैंने अपना आधा गरम घोंसला तो बना लिया मगर उसे पूरा ना कर पाई, इसलिए अभी तक यहीं हूँ।
अगर इस कड़ाके की ठंड में ये छोटी चिड़िया ऐसे ही बैठी रही तो अंडों के साथ साथ ये भी मर जाएगी, जैसे मेरा बच्चा मर गया था। मुझे इसकी मदद करनी होगी।
ऐसे सोचते हुए चील चिड़िया से कहती है,
चिड़िया बहन, हम चीलों के गरम घोंसले तो नहीं होते, मगर गुफा है, उसमें तुम्हें जरा भी ठंड नहीं लगेगी और अंडे भी सुरक्षित रहेंगे। तुम मेरे साथ चलो।
नहीं चील जी, जो आपने मुझ पर दया की, मैं यहीं ठीक हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तुम यही सोच रही होगी मैं धोखे से तुझे अपने गुफा में ले जाकर तेरे अंडों को खा जाऊंगी, मगर मेरा विश्वास करो, मैं सच में तुझे तेरे अंडों को बचाना चाहती हूँ और सुबह होते ही मैं तेरा घर भी पूरा बनवाऊंगी।
चिड़िया को चील की बातों पर भरोसा हो जाता है। वो उसके साथ अपने अंडों को लेकर गुफा में चली जाती है। चील अंडों को गर्म रखने के लिए बड़ी मुश्किल से आग जलाती है और कुछ ही देर में अंडे फूट जाते हैं। चील जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी। अगर आप मुझे अपनी गुफा में नहीं लेकर आती तो मेरे नन्हे बच्चे अभी तक वहीं ठंड से मर रहे होते।
छोटी चिड़िया, तुझे देखकर अपने बेटे की याद आ गई थी मुझे, जो ठंड में कांपते हुए मर गया, इसलिए तेरी मदद किए बिना मेरा जी नहीं माना।
ऐसे वो दोनों रात भर बातें करती हैं। दूसरे दिन चील चिड़िया के घर को पूरा बनाती है, उसकी मदद करती है। शाम होने तक चिड़िया का पूरा घर बनके तैयार हो जाता है।
लो चिड़िया, अब तुम्हारा गरम घोंसला पूरा बन गया है।
चील दी, मैंने कभी नहीं सोचा था एक चील पक्षी मेरी मदद करेगी। आप तो बहुत अच्छी हो, बिल्कुल मेरी तरह।
छोटी चिड़िया, हम चीलों का भी दिल होता है, हर समय हमें बुरा ही ना समझा करें।
टुन्नू जी, आप जरा देखकर तो आए, हमारा बेटा कुक्कू सुबह से घर नहीं आया, कहीं किसी मुसीबत में न फंस गया हो। मम्मा मम्मा, क्या पता कुक्कू भैया अपने किसी दोस्त के घर चले गए हो। नहीं गुड़िया बेटी, मैंने बुलबुला किक्की जग्गू सबसे पूछ लिया, वो किसी के भी साथ नहीं है। आप जल्दी जाएं, कुक्कू को ढूंढ कर लाएं, मेरा मन बहुत घबरा रहा है।
रानो जी, आप रोए ना, मैं अभी जाकर ढूंढ के लाता हूँ कुक्कू को।
पापा चिड़िया ने इतना बोला ही था कि तभी उनके दरवाजे पर दस्तक होती है। ranochidiya भागकर दरवाजा खोलती है तो वो पूरी तरह से चौंक जाती है कुक्कू को शादी के जोड़े में देखकर।
क्या हुआ रानो जी, आप ऐसे चिल्लाई क्यों? और कुक्कू, ये सब क्या है?
माँ पिताजी, आप मेरी और टिक्की की शादी के लिए कभी नहीं मानते, इसलिए हम दोनों ने आपसे छुपकर शादी कर ली।
कमबख्त इसीलिए सुबह से गायब था। और तुम टिक्की, तुम्हारे घर वालों को पता है तुमने मेरे बेटे से शादी की है?
नहीं पापा, टिक्की ने भी अपने घर में कुछ नहीं बताया। जाओ टिक्की बेटी जाओ, अभी इसी वक्त अपने घर जाओ। अगर तुम्हारे भाइयों को पता चला कि तुम हमारे घर में हो तो वो मेरे कुक्कू को जान से मार देंगे। ये आप क्या कह रही हो माँ, मैंने टिक्की से शादी की है और अब कभी भी उसका साथ नहीं छोड़ूंगा।
और मैं भी एक पल के लिए भी कुकू से दूर नहीं रह सकती, अब चाहे हमें मौत ही क्यों ना आ जाए।
कुक्कू और टिक्की एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, वो मरने को भी तैयार थे, मगर एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ने वाले थे। इधर टिक्की के भाई और पिता बहुत खतरनाक पक्षी थे, वो तो पहले ही कुक्कू और उसके परिवार से बहुत जला करते।
पिताजी, टिक्की बहन ने उस ranochidiya के बेटे कुक्कू से भाग के शादी कर ली। मूर्खों, मेरा मुंह क्यों देखने आए हो यहाँ? जाओ उस कुक्कू के बच्चे को खत्म कर दो और टिक्की को घर लाओ। ठीक है पिताजी, हम अभी जाकर उस कुक्कू को मार देंगे और टिक्की बहन को साथ ही लेकर आएंगे।
फिर तीनों भाई हाथों में बंदूक लिए Chidiya ka ghar को निकल जाते हैं।
रानो, अब क्या करें? किसी भी समय टिक्की के भाई हमारे घर आते ही होंगे, कुछ तो सोचो।
कुक्कू, आप टिक्की को लेकर ये जंगल छोड़ दें, दूर चले जाएं कहीं यहाँ से। मगर मम्मा, मैं इस ठंडी रात में टिक्की को लेकर कहाँ जाऊंगा? और आने दो उनको, मैं डरता नहीं हूँ उनसे। कुक्कू मेरे बेटे, वो आपको जान से मार देंगे, बात को समझें और यहाँ से कहीं बहुत दूर चले जाएं।
हाँ कुकू जी, माँ रानो ठीक कहती हैं, जब मेरे भाइयों का गुस्सा शांत हो जाएगा तो हम जंगल वापस आ जाएंगे।
टिक्की ने इतना बोला ही था कि तभी रानो का पड़ोसी कालू कौवा उनके घर आता है।
Raano chidiya, Raano chidiya, क्या फिर से आपकी लड़ाई उन बड़े पक्षियों से हुई है? वो तो बहुत गुस्से में हैं और इसी तरफ आ रहे हैं।
कालू भैया, आप कुक्कू को जंगल से बाहर छोड़ आएं। अगर उन्होंने कुक्कू को पकड़ लिया तो मेरे बेटे को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। आप जल्दी करें।
माँ रानो, मैं भी कुकू के साथ जाऊंगी, उसे अकेला नहीं छोड़ूंगी।
फिर कालू कौवा कुक्कू और टिक्की को जंगल से बाहर ले जाता है। वो तीनों भाई भी रानो के घर पहुंच जाते हैं। वो तो बहुत गुस्से में थे।
जल्दी बताओ, आपने कुकू को कहाँ छुपाया है? हमें कुछ नहीं मालूम, कुकू तो सुबह से घर नहीं आया। लगता है तुम ऐसे नहीं बताओगे, सबक तो सिखाना ही पड़ेगा तुमको।
ऐसे वो तीनों भाई Chidiya ka ghar को जला देते।
अब बताते हो या नहीं, तुम्हारा बेटा कहाँ है? आज उसे भी इस घर की तरह जलाकर ही रहेंगे हम।
हमें नहीं पता कहाँ है वो, और पता भी होता तो तुम्हें कभी नहीं बताते।
ठीक है, मत बताओ, हम खुद ही ढूंढ लेंगे। और यहाँ पे मौजूद सभी पक्षी कान खोल के सुन लें, अगर किसी ने भी इनकी कोई मदद की तो हम उसका घर भी ऐसे ही जला देंगे।
ऐसे बोलकर टिक्की चिड़िया के भाई वहाँ से चले जाते हैं। सभी पक्षी तो तमाशा देख रहे थे।
रानो जी, ये तो हमारा घर ही जला गए, अब हम कहाँ जाएंगे, कहाँ रहेंगे?
टुन्नू जी, घर तो दोबारा से बन जाएगा, बस भगवान मेरे कुक्कू की इन जालमों से हमेशा रक्षा करना। फिर वो सभी पक्षी अपने अपने घरों को चले जाते हैं। वो तीनों तो ठंडे के मौसम में वहीं पर बैठे हुए थे। इधर कुक्कू और टिक्की भी रात में सुनसान जगह पर भटक रहे थे।
कुकू जी, यहाँ तो बहुत ठंड है, किसी गर्म जगह पर चलें।
टिक्की, चुपचाप यहीं बैठी रहें, इस घने जंगल में हमें यहाँ कोई नहीं देख पाएगा।
मम्मा पापा, ठंड बढ़ रही है, ऐसे में तो हम तीनों बीमार पड़ जाएंगे। क्यों ना हम किसी के घर रात गुजार लें। गुड़िया मेरी बेटी, सुना नहीं, टिक्की के भाई सबको धमकी देकर गए हैं, इसलिए कोई पक्षी हमारी मदद नहीं करेगा। पापा, लूसी आंटी और कबूतर अंकल हमारे सबसे अच्छे पड़ोसी हैं, एक बार उनके पास चलें, क्या पता वो हमें ठंड से बचा लें। फिर वो तीनों कबूतर के घर जाते हैं। रात को ठंडी ठंडी हवाएं चल रही थी। तीनों के तो पंख भी अकड़े हुए थे। कबूतर लूसी, कृपया हमें अपने घर में थोड़ी सी जगह दे दें, बाहर बहुत सर्दी है, हमारी मदद करें।
माफ करना चिड़िया बहन, हम तुम्हें अपने घर में नहीं रहने देंगे। इस भयानक सर्दी में हमें अपना घर नहीं जलवाना, भगवान के लिए चली जाओ यहाँ से।
फिर वो तीनों बड़ी मुश्किल से दूसरे पक्षी के घर जाते हैं और उससे भी मदद मांगते हैं।
Raano chidiya, पहले तो अपने बेटे को तुमने सुधार के नहीं रखा और अब अपने घर के साथ साथ मेरे घर को भी जलवाना चाहती हो। ना बाबा ना, भागो यहाँ से। अपने बेटे के करतूत की सजा हमें क्यों दिलवाना चाहती हो?
गोरी बहन, कोई भी माँ बाप अपने बच्चों को गलत शिक्षा नहीं देता। अब जो हो गया हम सबको शर्मिंदगी है। कृपया हमें घर के अंदर ले लें और हमें इस ठंड से बचा लें।
ना बाबा ना, भागो यहाँ से।
ऐसे गोरी कौवी उन्हें अपने घर से भगा देती है। कोई भी उनकी मदद करना नहीं चाहता था। मम्मा, भैया ने ये ठीक नहीं किया। उनकी वजह से आज हमें कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। हाँ गुड़िया बेटा, ऐसा किसी को भी नहीं करना चाहिए, वरना उसके साथ साथ पूरे परिवार को सजा मिलती है और जलील किया जाता है, जैसे हमें किया, घर तक जला दिया और सारे पड़ोसी भी हमसे रुसवा हो गए हैं।
रानू जी यहाँ से चले कहीं, अब मुझसे इस जंगल के पक्षियों के साथ अपनी नजरें नहीं मिलाई जाएंगी। हम कहीं बहुत दूर जाकर अपना नया घोंसला बनाएंगे।
पापा चिड़िया की बात रानो को सही लगती है और वो तीनों जंगल छोड़कर निकल जाते हैं और वह तीनों जंगल से दूर निकल जाते हैं। वो ठंडी ठंडी रात में वो ठंडी ठंडी हवाओं के साथ उड़े जा रहे थे। वो बहुत देर तक उड़ते हैं। रास्ते में गुड़िया को एक पत्तों से बना घर दिखाई देता है। मम्मा मम्मा वो देखें, एक पत्तों का घर, हम सब वहाँ चलते हैं और फिर हम ठंड से बच सकेंगे। फिर तीनों उस पत्तों के घर में चले जाते हैं। वहाँ कोई और पक्षी नहीं था, बल्कि कुक्कू और टिक्की थे। मम्मा चिड़िया तो कुक्कू को अपने गले से लगा लेती है। आखिर वो माँ थी, क्योंकि उसे अपने बेटे की भी चिंता थी। कुक्कू बेटे, उन्होंने हमारा घर जला दिया, हमारा पूरा घर जला दिया। माँ चुप हो जाएं, अब कुछ नहीं होगा। टिक्की के भाई यहाँ कभी नहीं पहुँच पाएंगे। कुक्कू भैया, ये पत्तों का घर किसने बनाया? आपको तो तिनके का घर भी बनाना नहीं आता था।
गुड़िया, यहाँ बहुत ठंड लग रही थी, आग जलाने के लिए लकड़ियाँ ढूंढने लगी, तभी मुझे ये केले के पत्ते दिखाई दिए और मैंने ये पत्तों का घर बना लिया।
टिक्की बेटा, तुम तो बहुत समझदार हो, फिर ऐसी गलती क्यों की जिससे हम सबको आज ये दिन देखना पड़ा?
रानू जी अब जाने भी दें, जो हो गया सो हो गया, अब हम यहीं रहेंगे, सब एक साथ इकट्ठे।
फिर वो सभी पत्तों के घर में सर्दी की रात बिताते हैं। ranochidiya अपने परिवार के साथ वहीं पर रहने लगी थी। प्यारे दोस्तों, क्या टिक्की के भाई उन्हें वहाँ पर भी सुकून से रहने देंगे या नहीं? ये देखने के लिए कहानी के अगले पार्ट का इंतजार करें। आपका धन्यवाद।